बराबर कितना दे रखे हैं जीरो पॉइंट सेवन मीटर और क्या दे रखे हैं तो आज हम बात करेंगे वर्क्षीट नंबर सेवन्टी एट के बारे में मैथ क्लास नाइन्थ जो की आपको 28 जनवरी को प्रोवाइड किया जा रहा है ठीक है यह आज की मारी टोपिक इस वर्क पर आपको समझाएंगे अच्छे से समझ में आएगा बट वर्क्षीट स्टार्ट करने से पहले एक इंपोर्टेंट चीज सुन लो असस्मेंट 13 यानि आकलन कारपत्रक तेरा आया हुआ है तो ओल सब्जेक्ट हिंदी इंग्लिस मैं साइंस अप्लोड है इस वीडियो के लिंग कर लो मैंने प्लेट की लिंक पेस्ट कर रेका वापन करके एक साथ सब्सक्राइब कर लो ठीक है तो अब कर लेना तो सबसे मैं चीज और एक समझना है एक लंब ते विलन तो यह ध्यान में रखना यह वेलन है तो कलर चेंज करके बता रहौं इंपोर्ड़न चीज ह यह पूरा यहां से चूह की ऩॐता कार्व पूरा यहां यहां तक यहां whenever यहां तक क्तनी होजएगा हमारा यह व्यास होता है प्रिश्टय श्यद्ऽ क्रिश्य शेथ फोर्मुला थीज्ट यॉ सोलिशन साथ में है कोशन नमबर वन कोशन नमबर टू इन दोनों को अब हम लाइब समझाते हैं ब्लैक बोर्ट पर अच्छे समझो ताकि एक ही बार में समझ में आज़े ठीक है तो कोशन नमबर वन है स्वेम प्रयास केजिए का एक लंब वृत्तिये बेलन का वख्र प्रिष्टिये शेदपर 4.4 मीटर स्कुएर है बेलन के अधार की त्रिज्जा 0.7 मीटर है उचाही हमको निकालना है तो सबसे पहले देखो आंसर बन में कैसे करोगे आप कंफ्यूज उना क्या दे रखा है हुँचाही हे बराबर कोशन वाके निकालना है त Trajan क्यों होती है त्रजा की होती है मारी रो दिया शोती है त्रजा और भी यह तिखिट्जा अ मिद्धेह खिर जीरो,7 मीटर और यतरymphर, और क्या रखना आपको फॉर्मुला क्या होता टू पाई आर एच बराबर चार पॉइंट चार ऐसे लिखो दो पर दो आएगा पाई कमान होता बाइस बटे साथ और और कितना दिया कोस्टन में गुणे के निसान साथ में लगता जाएगा जिरो पॉइंट साथ गुणे एच पर एच रहने दो क्योंकие वैल्यों ने दिये बराबर चार पॉइंट चार जार चार से काटें गेंगे साथ…" बटे में आजाएगा इंदर से इतर किस्वे पिटेम नला रिक्टbane ऑफ एक निकालना था उचाही एक बराबर एक मीटर लगा दो या सेंटीमीटर या आपका क्या हो गया आंसर ठीक है आंसर नंबर वन हो गया बेलन का प्रिश्ट छेथफल दिया था फॉर्मलाइज सेट रखेंगे वैलू पूट करेंगे वैलू पूट करके जैसे प्रोसेस में प्रिश्ट करयों की प्रिश्टा दर से प्रेंट कराने के लिए फ्रेंट करने का वह राणा या सवक्रमडर कि निकलते हैं ध्यक्या रखना तो सबसे पहले नवाइन 75 darm रका है व्यास कितना दे रखा है व्यास दे रखा है पचास सेंटीमेटर तो फॉर्मूला हमें निकालना पड़ेगा वक्ष्ट कोड़ा होता है तू पाई ऑर एच यह ध्यान में रखो सबसे पहले तो टू पाई कमार रखो आप पहले आप जरूरत है और और बराबर होता है व्यास बटे में दो यह आर का फॉर्मुला यह पर कितना रखो कितना देखो पत्चीस किसमें सेंटी मीटर में यह मीटर में और जो हमको निकालना है को सब द्यान से पड़ो तो हम सब कि से भाग करना पड़ेगा सब्सक्राइब करेंगे लिए हमको सभी रांसी को समान पड़ेगा कि दो करना हिके कुछ सबस्क्राइब करेंगे और जाएक एक मीटर बड़ाबर सो से बाग करेंगे तो यह इतना आगे बढ़ेंगे तक निकालना पड़ेगा तो बेलां का वक्रिष्ट निकालेंगे सबसे पहले बेलन का वक्त प्रिष्ट या बेलनाकार इस्तंब का वक्त प्रिष्ट ये शेद्पर लिख सकते हो ठीक है फॉर्मूला क्या होता है फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच टू पाई कमांड बाइस बटे साथ आर आर कोस्टन में कितना है निकाले 0.25 0.25 रखेंगे और आजेगा 0.5 साथ बचा क्या दो गुड़े 22 गुड़े 0.25 गुड़े 0.5 इनका अपस में गुणा कर लेना गुणा करोगे ताएगा 5.5 मीटर स्कॉयर पर हमारा अंसर नियमें निकालना क्या है यहां लिखेंगे पेंट कराने कराने का यह बराबर क्या होगा जितना आया अधर वार कोईर यहां लिखेंगे तो आपका अंसर कितना आजाएगा इसको गुणा कर लेना आप ठीक है इसमें सब को सेंटीमीटर में करेंगे सो से डिवाइट करेंगे 0.25 फिर बेलन का वक्प्रिश निकालना पड़ेगा क्योंकि पेंट कराना है तो उसके बाद में कितना आएगा वक्प्रिश पांच पांच मीटर फिर 12.50 की दर से पेंट कराने करेंगे तो हमारा आंसर आजाएगा ठीक है ना यह हमारा आंसर हुआ ठीक है अब कंफ्यूज नहीं होना है सबसे पहले हम सोच देख हमको क्या निका तो सबसे पहले हमने यह सोचा कि वक्प्रिश निकालना तो पिसका फॉर्म्ला सोचेंगे फिर जो चीजें दी हुई है जैसे पाइगा माल पता है एच दिया है तो आर निकालेंगे तो इसी को पर निकालते हैं फिर सारी चीजें सेव होनी चाहिए अगर सब मीटर में होता